Hi guys, welcome back to another video of Economics on your Tips. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Economics on your Tips पे। आज बात करने वाले हैं बड़ा interesting topic money and banking. भाई ऐसा टॉपिक जो पहले दो चैप्टर थे, फिर वो चैप्टर कंप्लीट होके कम मर्ज होकर एक टॉपिक बना, एक चैप्टर बना, और आज कहानी ये है कि उस चैप्टर में से 80% चीजें गायब हो चुकी हैं, बट स्टिल उस चैप्टर को पढ़ना बहुत जरूरी है। वो पढ़ना इसलिए ज्यादा जरूरी है कि वो चैप्टर money and banking में कहीं नहीं आने वाला, बट जब आप आगे पढ़ोगे ना तो यही exact same line to line सारी चीजें आपको पढ़नी है। सो इट्स बेटर कि हम उसको उसी प्रकार से पढ़ें जिस प्रकार से उसको पढ़ा जाना चाहिए। तो चलिए आप और मैं मिलके शुरू करते हैं हमारी आज की video money and banking. We'll gonna start off with the first topic, that is your money. Money मतलब पैसा, पैसा मतलब रोकड़ा, रोकड़ा मतलब ढेवा। क्या होता है पैसा, क्या होता है मनी, क्या होता है रोकड़ा, क्या होता है ढेवा, ये सारी चीजें बेसिकली वो होती हैं जो कि आपका काम आसान कर दे। पैसा क्या होता है, अगर मैं बोलूं पैसा क्या है तो इसकी अगर सिंपल सी डेफिनेशन बोली जाए ना मुन्ना, तो पैसा वो है जिसको कानून कह दे पैसा है। Money is what, money is what law says money. कानून जिसको पैसा कहता है वो पैसा है। मान लो आज रात को मोदी जी आ गए, भाइयों बहनों आज रात 12 बजे से आप सभी के फोन पैसे हैं, आप सभी के फोन पैसे हैं। आईफोन एक्स की कीमत तीस हजार रुपए है। अब ये क्या हो गया, उन्होंने बोला कि फोन पैसे हैं, इसका मतलब फोन पैसे हो गए। कानून ने जिसको बोला पैसा है वो पैसा बन जाएगा। रातों रात मोदी जी ने बोल दिया पांच सौ हजार के नोट बंद, तो कल तक जो पैसा था आज वो पैसा नहीं है, आज वो कागज का टुकड़ा है। जिस दिन नोटबंदी हुई थी ना, हाय राम, लोग पांच सौ और हजार के नोट से जैसे एलर्जी होती है ना आदमी को, ऐसे भाग रहे थे। मेरे को बड़े मजे आए, कोई मेरे को बोले चाहिए, मैंने कहा ला, मना ही नहीं है। जो आदमी सौ रुपए देने वाला था वो पांच हजार रुपए दे गया, मैंने कहा ला, मना थोड़ी है, मना नहीं करते हम किसी चीज का, हम समझदार आदमी थे, हमें पता था आज नहीं तो कल इसको चेंज तो कराना ही, ठीक है। तो भाई और बहनों, पैसा किसे कहते हैं? पैसा उसे कहते हैं जिसको कानून पैसा बोल दे। Money is anything which law says money. कानून जिसको बोले कि मैं तू पैसा है, वो अल्टीमेटली पैसा आपका बन जाता है। अब समझना, पैसा हर कुछ पैसा नहीं होता। बेसिकली अगर हम पैसे की बात करें तो मनी के पास कुछ ऐसी स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि उसको पैसा बनाती हैं। वो कैरेक्टरिस्टिक्स कौन सी है? सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक जनरली एक्सेप्टेड, कोई भी हर आदमी लेगा। मीडियम ऑफ एक्सचेंज, एक्सचेंज कर सकते हो। मेजर ऑफ वैल्यू यानी प्राइस, स्टोर ऑफ वैल्यू यानी कि सादा भाषा में बात करें तो बैंक अकाउंट में आप लोगों ने पैसा डाल रखा है ये। मेजर फॉर डेफर्ड पेमेंट यानी कि उधार, कौन सा धार? उधार। ये सारी की सारी चीजें पैसे को पैसा बनाती हैं। अब यहां पर एक चीज समझना जरूरी नहीं है कि कॉइन्स ही आपके पैसे हो या नोट ही आपके पैसे हो, चेक भी आपका पैसा है। सारी की सारी चीजें आपके पैसे के अंदर यहां पर काउंट होती हैं। सो मनी क्या है? मनी वो सारी चीजें जिसको कानून बोल दे कि पैसा है, वो पैसा है। इन चारों पॉइंट्स को थोड़ा सा डीप में समझते हैं। इधर देख लो, सबसे पहला पॉइंट है मीडियम ऑफ एक्सचेंज। मनी की सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है कि एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज है, इससे क्या कहते हैं, आदान प्रदान हो सकता है। हिंदी में बोला जाए तो क्या हो सकता है? आदान प्रदान हो सकता है। यानी सिंपल भाषा में आज, आज मुझे आप पैसा दो, मैं मना नहीं करूंगा, बिल्कुल मना नहीं करूंगा। तुम चाहे एक रुपये से लेकर एक करोड़ तक दो, कोई आदमी मना नहीं करेगा। अच्छा कोई करे तो मेरे को मिला था, मेरे को दे देना, कोई बात, कोई बुरी बात नहीं है। तो ये क्या है? मीडियम ऑफ एक्सचेंज। अगर आपको कोई भी चीज लेनी हो, अच्छा ये तो जनरली एक्सेप्टेड बता दिया मैंने, <laughs> ठीक है, ये मन की बात बता दी मैंने। अच्छा तो मीडियम ऑफ एक्सचेंज का मतलब क्या होता है बेसिकली कि मुझे चाहिए एक रुपए की चीज तो भी मैं पैसे से ले सकता हूं, मुझे चाहिए एक करोड़ रुपए की चीज तो मैं रुपए से ले सकता हूं, कोई मना नहीं है इस चीज में। So it can be easily translated as medium of exchange. आप कोई सी भी चीज इससे खरीद सकते हो, कोई सी भी चीज को बेच सकते हो, ठीक है। सेकंड है स्टोर ऑफ वैल्यू। आप सभी के बैंकों में खाते हैं, सभी चकाचक लबालब है, ठीक है, सबके बैंकों में खाते अवेलेबल हैं। So it can be treated as store of value, आप पैसे को संभाल के रख सकते हैं। दूसरा मेजर ऑफ वैल्यू, जिसको हम बोलते हैं बेटा यूनिट ऑफ अकाउंट। एक नंबर एमसीक्यू आज लिख लियो, बड़ा काम आएगा कल भी। यूनिट ऑफ अकाउंट बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। यूनिट ऑफ अकाउंट का मतलब क्या है? किसी भी चीज की कीमत को बोला जाता है। मेजर ऑफ वैल्यू का मतलब कि आप पैसे को जनरली एक्सेप्ट क्यों करते हैं। आज मैं आपको कोई सामान ले रहा हूं तो उसको जनरली ले क्यों रहा हूं पैसा उसके बदले में? उसके बदले में उसका रीजन ये है कि उस चीज के पास साथ लगी हुई उसकी प्राइस। दुनिया के सारे गुड्स एंड सर्विसेज को इस चीज से तोला जाता है, वो है उसकी प्राइस। एंड जस्ट बिकॉज इसी चीज से उसको तोला जाता है, इसलिए आप पैसे को क्या कर सकते हो, एक्सचेंज कर सकते हो। So money has the quality of a measure of value, यानी कि सारे गुड्स एंड सर्विसेज को आप प्राइस के टैग से तोल सकते हैं। चौथा बोला गया यहां पर measure of deferred payment. Deferred payment, deferred payment आप सभी जानते हैं। डेफर्ड पेमेंट का मतलब होता है उधार। क्या होता है बेटा डेफर्ड पेमेंट का मतलब? उधार। आज पैसा है इसलिए उधार है, अगर पैसा नहीं होता ना तो उधार नहीं होता। पैसा है इसलिए उधार है, पैसा नहीं होता तो उधार नहीं होता। पुराने जमाने में पैसा नहीं था तो क्या था? एक केला दे एक संतरा ले, एक केला ले एक संतरा। अब पता चला कि दो दिन बाद उस केले में से के अटक गया और लाला रह गया, ठीक है। तो बेसिकली पुराने जमाने में जब पैसा नहीं था तो उधार वाला सिस्टम बहुत कम चलता था, ठीक है, क्योंकि पता चला कि इसका केला ही सड़ गया तो मामला बहुत खराब हो जाता है, या संतरे खराब हो गए, ठीक है, तो कुछ भी हो सकता है ना, इट कैन बी एनीथिंग, समझदार हैं अपन सब, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली क्या हुआ कि उस समय तो केला खराब हो जाता था, आजकल केला नहीं देते, आजकल केले के बदले पैसे दे, एक दर्जन केला, एक नहीं एक दर्जन केला ले, ले पकड़, पैसे पकड़, काम खत्म, ठीक है। अब वो केला सड़े या ना सड़े वो तुम्हारे ऊपर है, कितना तुम देख रेख करोगे, ठीक है। सो बेसिकली पैसे को हम उधार के कॉन्सेप्ट में रख सकते हैं कि आज तुझे सामान ले जाना, सामान ले जा, बदले में वो जो सामान के बराबर का बाद में कभी पैसा दे दियो, सिंपल है, इजी है, ठीक है। सो क्रेडिट ट्रांजैक्शन पॉसिबली है आज के समय में। आज के समय में बिना उधार के कोई काम नहीं होता। आज देखो क्रेडिट कार्ड जो है वो आज के समय में एक बहुत बड़ा एक सिनेरियो, हम कहें कि इकोनॉमी का बहुत बड़ा हिस्सा क्रेडिट कार्ड होल्ड करते हैं आज के समय में। वो क्यों करते हैं? क्योंकि बाद में उसकी एक कीमत है। आपने क्रेडिट कार्ड के बदले एक लैपटॉप ले लिया, बाद में उसकी एक कीमत है तीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार रुपया, बाद में उसको दोगे ना, जब आप दोगे तो बेसिकली क्या हुआ, वो उसका उधार का काम हुआ। क्लियर हो गया। पैसे को उधार के काम में रखा क्यों जाता है, इसका बड़ा सिंपल सा रीजन है। पहला, पैसा बड़ा कांस्टेंट होता है। कांस्टेंट होने का मतलब क्या है कि आज तीस हजार लो या कल तीस हजार लो, एक ही बात है, ज्यादा कोई ऐसा फर्क नहीं पड़ता। ऐसा नहीं मुझे आज के तीस हजार कल के तीस हजार से ज्यादा पसंद आएंगे, पसंद मेरे को जरूर आएंगे, तू साल भर बाद पैसे दे या अभी दे, अभी दे दे ज्यादा अच्छा है, ठीक है। तो क्या है ये रिमेन्स कांस्टेंट, ऐसा नहीं है कि इसकी वैल्यू ऊपर नीचे बदलती रहती हो। जनरल एक्सेप्टेबिलिटी है, यानी कि कोई भी ले सकता है, कोई भी देगा, आप इजीली, ऐसा नहीं है कि आप मुझे दोगे तो मैं मना कर दूंगा, आप मुझे दो मैं बिल्कुल मना नहीं करूंगा, कोई दिक्कत की बात है। पेटीएम नंबर नीचे अवेलेबल है, seven six nine double zero four one two five six. More durable than any other commodities, ज्यादा ड्यूरेबल है, ज्यादा लंबे समय तक चलता है। पैसे की कोई कीमत, मतलब वो कोई एंड नहीं है। पैसे का एंड है नरेंद्र मोदी जी, पैसे का एंड है नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। आजकल मोदी जी के आने के बाद है ना, लोग काला धन रखते हैं तो एक एक के सिक्के में रखते हैं, <laughs> बोले बड़े नोटों में रखना ही नहीं है, बोले आदमी खराब है। 2016 8 नवंबर पता चला, बोले 5 साल हुए, 2021 में फिर चेंज कर दिया। तो इसलिए छोटे एक एक के सिक्के में रखना ज़्यादा फायदा नहीं, बीच मिड में रखो, एक का सिक्का पता चला सबसे छोटा कम बंद कर दिया, एक का सिक्का के लेके कहाँ जाओगे ट्रकों में भर के, तो इसलिए 50 के नोटों में रखेंगे अपन सारे, ठीक है। So more durable than any other commodity, बाकी सारी कमोडिटी से ज्यादा ड्यूरेबल लंबे समय तक चलता है। तो ये सारे आपके मनी के कैरेक्टरिस्टिक है बेटा। क्या है मनी के कैरेक्टरिस्टिक है? तुम्हारा जो पैसा होता है वो इस प्रकार से आपका चलता है। अब दो चीजें हैं। अच्छा, इस आदमी को बताओ कौन है, दिल पर हाथ रख के बता, मैं नहीं बताऊंगा, समझदार है सारे, तो अभी पूरी दुनिया चल रही है इससे, ठीक है, सब जानते हैं। आ जाओ, अभी क्या आप जिंदगी में टैलेंट है हमारा, पूरी दुनिया चल रही है, दिक्कत की बात थोड़ी है, पूरी दुनिया को खींच रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली अगर हम आगे बात करें तो पैसे के बारे में इफ वी टॉक अबाउट, तो यहाँ पर दो कॉन्सेप्ट और आते हैं पैसे से रिलेटेड। एक कहलाता है मनी सप्लाई, मनी मतलब पैसा, सप्लाई मतलब मिलना, ठीक है। तो मनी सप्लाई का मतलब है कि लोगों के पास at a particular point of time market में कितना पैसा लोगों के पास अवेलेबल है। It refers to the total volume of money held by the particular public at a particular point of time. जिस दिन नोटबंदी हुई उस समय मार्केट में लेट्स सपोज 50 लाख हजार करोड़ ऐसा कुछ अमाउंट होगा अवेलेबल मार्केट में। तो ये क्या है, money supply at a particular point of time market में कितने नोट अवेलेबल हैं। इसके बाद आता है एक फेट मनी। फेट मनी क्या होता है, इसको बस समझ लेना। पहले डेफिनेशन देखो, it is a currency that the government has declared as legal tender. सरकार ने बोल दिया कि ये नोट है, आज से यही तुम्हारा पैसा है। उसके बदले में सरकार को, आरबीआई को उतना गोल्ड देना पड़ता है। तो यानी कि your currency is backed up with gold. पर जब इमरजेंसी की कंडीशन आ जाती है कि ओहो अभी पैसा ही चाहिए, अभी इकोनॉमी डूब जाएगी, बर्बाद हो जाएंगे, आरबीआई क्या कर लेगी, आरबीआई खुद बर्बाद हो जाएगी। तो उस समय क्या होता है, in case of emergency without backing up with any other commodity, एक नोट, कुछ नोट जो है छाप, कुछ नोट का मतलब है दस बीस, दो सौ करोड़ रुपए छाप दिए, जिसको बाद में हिसाब चुकता हो जाएगा, ठीक है। तो उसको हम कहते हैं बेसिकली योर फेट मनी। समझ में आ गया, क्लियर हो गया, सिंपल है। आगे बढ़े, देश तो चल गया, आगे बढ़ते हैं। आगे अगर हम बात करें तो आगे हम प्रोसीड करते हैं विथ आर banking system. दो प्रकार के हमारे बैंक होते हैं, एक है तुम्हारा central bank और दूसरा है बैंक, commercial bank होता है, लिखा करो। एक है तुम्हारा central bank और दूसरा होता है हमारा commercial bank. Central bank मतलब पिताजी, commercial bank मतलब बहुत सारे बेटा जी। कमर् central bank मतलब पिताजी, एक ही पिताजी हो सकते, बेटे तो बहुत सारे। तो बेसिकली हमारा जो central bank है वो एक ही, आप सभी जानते हैं, उसका नाम कौन सा है, आरबीआई। Commercial bank सारे आप जितने भी बैंकों को जानते हैं, जिसमें भी आप पैसा जमा कराने चले जाते हो ना, वो सारे तुम्हारे commercial bank है। भले तुम एसबीआई ले लो, पीएनबी ले लो, Bank of India ले लो, केरना ले लो, कोरोना नहीं, कोरोना नहीं, केनरा बैंक ले लो, ठीक है, कुछ का जितने भी बैंक है, कोई सा भी आप बैंक ले लो, सारे के सारे तुम्हारे commercial bank के अंदर आते हैं। Central bank को तो हम परसों की वीडियो में देखेंगे, मतलब नेक्स्ट टू नेक्स्ट। अगली वीडियो बड़ी शानदार है। तुम्हारे दिल का जो पहली आदमी जब भी पहली बार बैंक में जाता है ना, उसके मन में एक ख्वाहिश जरूर आती है। जब भी वो पहली बार अपने अकाउंट में पैसे जमा कराता है तो एक चीज जरूर सोचता है, पैसे जमा कराऊंगा चार परसेंट फोकट का पैसा मिलेगा मेरे को। हमेशा मेरे भी दिल में एक इच्छा, मैंने कहा यार ऐसा कैसे होता है, कुछ तो गड़बड़ है दया कि पैसे मैं जमा भी करा रहा हूँ, बैंक मेरे को एक्स्ट्रा पैसा दे रहा है, ज़्यादा पैसे आ रहे, क्यों आते हैं बैंक के पास, बैंक पैसे कैसे कमाता है, इसके बारे में अपन कल डिस्कस करेंगे अगली वीडियो में, ठीक है। अभी इधर देखो, आज अपन बेसिकली बात कर रहे हैं commercial bank के बारे में, ठीक है। ये आपके कोर्स में है नहीं है, कितना है कितना नहीं है, इसके बारे में अपन डिस्कस नहीं कर रहे। बेसिकली हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो है ये कि commercial bank होता क्या है। तुमको सामान्य जिंदगी में commercial bank पढ़ना ही पड़ेगा बेटा, ठीक है। और अगर बारहवीं में इसको पढ़ते हो that is very very good, ठीक है। तो इट्स बेटर कि चुपचाप बैठकर, जरूरी नहीं है कि हर चीज़ अपन कोर्स के मुताबिक पढ़े, कोर्स में भी है इसके कुछ पार्ट, ठीक है, बट पूरा पार्ट नहीं हटा सकता ना पूरा पार्ट जोड़ सकते, तो हमने एक स्पेसिफिक पार्ट यहाँ पर जोड़ दिया है, ठीक है, ताकि आप सभी की जानकारी थोड़ी सी प्रॉपर हो। और बैंक में जाओ तो ऐसे यूं नहीं जाए, यूं ऐसे नहीं जाओ बैंक में, थोड़ा सा समझदारी भरा पूर्ण जाओ, तो इसलिए हमें थोड़ी बहुत जानकारी लेना जरूरी है। तो commercial bank की अगर हम बात करें, commercial bank का होता है, commercial bank एक ऐसा इंस्टीट्यूशन होता है जो कि एक्सेप्ट करता है आपके डिपॉजिट, आपका पैसा लेगा, आपको चाहिए तो लोन देगा, आपको नहीं पिताजी को देगा, ठीक है। इन्वेस्टमेंट करता है, आपसे जो पैसा लिया उससे इन्वेस्टमेंट करता है, आगे उस पैसे को घुमाता है, किस उम्मीद से कि वो पैसा अर्न कर सके। कैसे पैसा अर्न करता है अगली वीडियो में देखेंगे अभी, एग्जाम्पल आप सभी जानते हैं, एसबीआई हो गया, पीएनबी हो गया, केनरा बैंक हो गया, ये सारे इसके छोटे छोटे एग्जाम्पल हो गए। अब एक बहुत महत्वपूर्ण चीज, आप सभी एक बात तो जानते हैं बेटा, सारे के सारे जानते होंगे इस बात को, क्या कि हम जब बैंक में पैसा जमा कराते हैं तो बैंक क्या करता है, बैंक बेसिकली उस पैसे को कुछ गुना बढ़ा देता है, चार परसेंट आपको ब्याज दे देता है। तो समझना मेरी बात को, बड़ा सिंपल बड़ा क्लियरली मैं समझा रहा हूं। आप हो, ये हो आप, ये है बैंक और ये है बैंक का बाप, ये है आप, ये है बैंक, ये है बैंक का बाप। बाप को तो हम कल पढ़ेंगे, पिताजी will talk to you later, अभी हम बेटा जी से बात करते हैं। तो आप जब बैंक में पैसा जमा कराते हैं तो बैंक आपको क्या मिलता है, ये आपका डिपॉजिट हो गया। बैंक आपको चार परसेंट ब्याज देता है। क्या देता है बेटा? चार परसेंट ब्याज देता है। The rate at which the bank accept deposit from the household is known as borrowing rate. आपको जो उसने चार परसेंट दिया ना, उसके लिए तो ये बोरोइंग है। आप जो बैंक में पैसा जमा करा रहे हो उसके बदले में जो मिल रहा है उसके लिए तो ये बोरोइंग है। तो इस रेट को बोलते हैं बेटा बोरोइंग रेट। क्या बोलते हैं? Borrowing rate. इसको एक नए पेज पे समझते हैं, आप सभी को क्लियर हो जाएगा। देखो यहाँ पर, यहाँ समझते हैं, खाली जगह है ना, मस्त खाली जगह पर हम सभी इसको समझते हैं। देखो आप लोग बैंक में गए, आप बैंक में क्यों जाते हैं भैया? पैसा जमा कराने जाते हैं, ठीक है। ये है हम, ये है पब्लिक और ये है आपकी बैंक। आप बैंक में गए, आपने क्या करा, आपके खाते में पैसे डिपॉजिट कराए, बदले में बैंक आपको क्या दे रहा है, इंटरेस्ट दे रहा है। आप जो बैंक से चार परसेंट इंटरेस्ट लेते हैं उसको हम बोलते हैं, बैंक उसको बोलता है बोरोइंग रेट। क्या बोलता है बेटा? Borrowing rate. बोरोइंग रेट का मतलब वो रेट जो बैंक आपको दे रहा है एज एन इंटरेस्ट। बैंक उस पैसे का क्या करता है, इधर देखो, बैंक उस पैसे को आगे भेजता है, किसको? इन्वेस्ट करता है। क्या करता है? इन्वेस्ट करता है, इंटरेस्ट नहीं, इन्वेस्ट करता है। बैंक उस पैसे को इन्वेस्ट करता है। आप कोई और पार्टी चली गई लोन लेने के लिए बैंक से, बैंक उससे को पैसा दे देगा और बदले में उससे क्या ले लेगा, लोन ले लेगा। अब यहां पर बैंक की एक कमाई छुपी हुई है बेटा, आपको वो चार परसेंट का ब्याज देता है और सामने वाली पार्टी से वो आठ परसेंट का ब्याज लेता है। मैंने अगर हाउस लोन लिया, कोई और लोन लिया, गोल्ड लोन लिया, कोई और कोई सा भी लोन लिया, तो मुझे आठ से दस परसेंट बैंक को ब्याज चुकाना पड़ेगा। इसको बैंक नाम देता है लेंडिंग रेट। और इसके बीच में जो ये चार परसेंट का मार्जिन बच गया है, जो बैंक को आठ परसेंट मिला है और चार परसेंट आपको दे दिया, जो बीच का चार परसेंट बचता है ना बेटा, इसको हम बोलते हैं स्प्रेड। क्या बोलते हैं बेटा? Spread, which is basically the profit of bank. ये बैंक का आपका प्रॉफिट कहलाता है। समझ में आ गया? क्लियर हो गया बेटा सबको? अगली वीडियो में अपन इसके बारे में थोड़ा सा और डिस्कस करेंगे, बैंक पैसा कैसे कमाता है। ठीक है, आगे देखो, आगे अगर हम बात करें functions of commercial bank, commercial bank के दो चार फंक्शन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला फंक्शन जो होता है commercial bank का वो है आपको डिपॉजिट एक्सेप्ट करना। सबसे पहले नीचे से पढ़ेंगे, पहला फंक्शन है आपका डिपॉजिट एक्सेप्ट करना। आप बैंक में गए, आपका वो डिपॉजिट ले लेगा, आपसे पैसे ले लेगा। बैंक डिपॉजिट तीन तरीके के खाते में लेता है बेटा बेसिकली वैसे तो बहुत सारे होते हैं, पर बेसिकली जो जनरल है उनको मैं बता देता हूँ। एक है करंट अकाउंट, एक है सेविंग अकाउंट, एक है एफडी फिक्स डिपॉजिट, एक होता है आरडी रेकरिंग डिपॉजिट। ऐसे बहुत सारे होते हैं, पर बेसिकली तीन चलते हैं, वो मैं बता रहा हूँ आपको। करंट अकाउंट जो होता है, करंट अकाउंट उन लोगों के लिए होता है जो हम लोग नहीं है, यानी बेसिकली करंट अकाउंट होता है आपके बिजनेसमैन के लिए, ठीक है, जो बिजनेस करते हैं, धंधा करते हैं, जिनके रोज के ट्रांजैक्शन होते हैं कि रोज पैसा आ भी रहा है, रोज पैसा जा भी रहा है, कोई लिमिट नहीं है ना पैसा आने की ना पैसा जाने की, तो उन लोगों के लिए होता है करंट अकाउंट, जिस पे कोई ब्याज नहीं मिलता। मैं ऐसा आदमी जिसको कोई ब्याज नहीं मिलता, कितने पैसे रख लो ब्याज नहीं मिलेगा, क्यों? और बैंक पैसे और काट लेता है, क्यों? क्योंकि हमारा है करंट अकाउंट। करंट अकाउंट का मतलब आप जब चाहे पूरा बैंक खाली कर सकते हो, जब चाहे पूरे बैंक में वापस पैसे डाल सकते हो, जितने पैसे चाहो उतने डाल सकते हो, there is no limit on this, ठीक है। तो करंट अकाउंट बिजनेसमैन खुलवाते हैं जिनको कोई ब्याज नहीं मिलता। दूसरा अकाउंट होता है सेविंग अकाउंट, जो कि हम सब खुलवाते हैं। आज आपका मेरा हम सभी का जो खाता है वो सेविंग अकाउंट है जो कि हम सब खुलवाते हैं, जिसके बदले में हमें ऑन एन एवरेज चार परसेंट जो है ब्याज मिलता है। बेसिकली जो एवरेज है वो फोर परसेंट है, कुछ हो जाती है जो four point two, four point five percent कुछ ऐसा ब्याज दे देती है। इसके बाद तुम्हारा थर्ड अकाउंट आता है, आप सभी ने सुन रखा होगा, जिसको हम कहते हैं एफडी, जिसको हम क्या कहते हैं बेटा, एफडी। एफडी का मतलब आप सभी जानते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट, जिसमें आप पैसा जमा कराओ, एक फिक्स मैच्योरिटी होने के बाद आपको रिटर्न मिल जाएगा, ठीक है। इस पे थोड़ा सा ज्यादा रेट होता है, छह परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट इसका ब्याज होता है। इसके बाद एक और आता है जिसको हम बोलते हैं आरडी। आरडी का मतलब होता है रेकरिंग डिपॉजिट। क्या होता है बेटा? रेकरिंग डिपॉजिट। रेकरिंग डिपॉजिट का मतलब आपको हर महीने कुछ ना कुछ पैसा जो है जमा कराते रहना लगातार, ठीक है। एक तरीके का एफडी के फॉर्मेट में ही है, but RD is a recurring deposit, मतलब हर महीने आप पैसा जो है बढ़ाते जा रहे हो, लगाते जा रहे हो। आपकी तनख्वाह वाले जो लोग होते हैं वो कुछ ना कुछ आरडी करा लेते हैं, हर महीने दो हज़ार रुपये डाल दिए, जो कि साल दो तीन साल में मैच्योर होकर आपको अच्छा खासा अमाउंट मिल जाता है, ठीक है। ये तो हो गया पैसा डिपॉजिट कराने का तरीका। तो अगर आप बैंक में जाएंगे तो इस तरीके से आपके पैसे डिपॉजिट होंगे। अब आपके पैसे से बैंक क्या करता है, लोन देता है। सेकंड प्रॉपर्टी या सेकंड फंक्शन जो होता है बैंक का वो है एडवांसिंग लोन। आपका डिपॉजिट एक्सेप्ट करने के बाद वो उसका कुछ हिस्सा तो अपने पास रख लेता है, बाकी हिस्सा वो क्या करता है, लोन पे चढ़ा देता है। तीन तरीके के बैंक लोन बेसिकली देता है। पहला है लॉन्ग टर्म डिमांड लोन और short term loan. Long term loan का मतलब क्या होता है, दस साल, पाँच साल, सात साल, आठ साल, दस साल, इसका आपको बेसिकली लोन दे रहा है, ठीक है। आप बैंक में आए, आपको लोन चाहिए, दस साल का आपको लोन दिया, काफी लंबी किश्त होती है, इंटरेस्ट चलता रहता है दस बारह परसेंट का, इस इंटरेस्ट पे आपको लंबे समय का लोन मिल जाता है। शॉर्ट टर्म लोन आप सभी जानते हैं, तीन महीने, चार महीने, छह महीने, आठ महीने, दस महीने का आपको लोन मिला। लेस देन वन ईयर का अगर आपको लोन मिलता है तो उसको हम शॉर्ट टर्म लोन के नाम से जानते हैं। तीसरा और आखिरी कहलाता है आपका डिमांड लोन। डिमांड लोन का मतलब क्या होता है, बेसिकली इसकी कोई ऐसी मैच्योरिटी पीरियड नहीं है, एक साल के बाद या छह महीने या आठ महीने बाद बैंक जब चाहे उस पैसे को ले सकता है। ये बैंक टू बैंक चलता है generally, demand loan basically bank to bank आपका चलता है, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक से फंक्शन है जो कि आपको पता होने चाहिए। देखो काफी सारी चीजें ऐसी होती हैं जो ये मैटर नहीं करती कि आपके कोर्स में आ रही हैं या नहीं आ रही।
पर being a commerce student it's mandatory for all of you कि आप इन चीजों को समझें। तीसरे फंक्शन देखो, तीसरा फंक्शन है तुम्हारा ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। ओवरड्राफ्ट सब जानते हैं क्या होता है। करंट अकाउंट वाले जो होते हैं, जितने भी बिजनेसमैन होते हैं, उनको एक फैसिलिटी मिलती है। मान लो करंट अकाउंट एक धंधे वाला आदमी, मैं रोज के 10 लाख रुपए के ट्रांजेक्शन करता हूँ, मान के चलना, भगवान करे मेरे लक्ष्मी बैठी हो अभी, 10 के 1 करोड़ 2 करोड़ के रोज के ट्रांजेक्शन, जिसमें से 80 लाख रोज का प्रॉफिट, ठीक है, लक्ष्मी बैठी होनी चाहिए इस समय। <laughs> हाँ इधर देखो, तो करंट अकाउंट मान लो कि हम 10 लाख रुपए के रोज के ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, ठीक है, 10 लाख रुपए हो भी रहे हैं, ऊपर नीचे आ भी रहे हैं, 2-3 लाख रुपए जा भी रहे हैं, चलता रहता है इतना, ठीक है। तो अब समझना, मान लेते हैं मैंने एक पार्टी है जिसको मैंने 3 लाख रुपए का चेक काट के दे दिया। कितने का काट के दे दिया? 3 लाख रुपए का। अब उस पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे जब इस पार्टी ने चेक लगाया, मेरे खाते में थे 2,50,000 रुपए। मेरे खाते में कितने पड़े अभी? 2,50,000 रुपए हैं। 3 लाख रुपए का मैंने चेक दे दिया। इंस्टेंटली अभी मेरे पास पैसे नहीं है, दो, आ, क्या कहते हैं, एक दिन बाद मेरे पास 80 लाख रुपए का पेमेंट आना बाकी है। अब समझना, अगर नॉर्मल सेविंग अकाउंट होता है तो बैंक क्या करता है, इस चेक को फाड़ देता है। बाउंस सुना होगा आप लोगों ने, चेक बाउंस होना, इसको कहते हैं चेक बाउंस होना, ठीक है। तो बेसिकली आपका चेक बाउंस हो गया क्योंकि आपके खाते में पैसे नहीं थे। पर अगर चेक बाउंस हो जाता है ना तो मार्केट में इमेज खराब हो जाती है। तो इसलिए बैंक एक फैसिलिटी देती है कि करंट अकाउंट होल्डर को फैसिलिटी देगी कि अगर आपके इतने ट्रांजेक्शन है तो बैंक आपका 3 लाख रुपए का पेमेंट ओके कर देगी, बोले चलने दे। 50,000 रुपए आपके माइनस में बैलेंस पड़ा है, किसमें? 50,000 रुपए माइनस में बैलेंस पड़ा है, इसको हम कहते हैं ओवरड्राफ्ट। ओवरड्राफ्ट का मतलब ज्यादा निकाल लेना, ओवरड्राफ्ट का मतलब ज्यादा निकाल लेना, ठीक है। फिर आपको बैंक को ये पैसा चुकाना पड़ता है और बदले में थोड़ा बहुत ब्याज भी देना पड़ता है, ठीक है। तो बेसिकली ये कहलाता है बेटा ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। समझ में आ गया? तो ये हमारे कुछ बैंक के central bank, ओ commercial bank के कुछ फंक्शन है जिसके बारे में आपको जानना, समझना, पहचानना जरूरी है, ठीक है। ये पेपर में आएंगे या नहीं आएंगे इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, फर्क ये पड़ेगा कि आपको ये चीजें जाननी बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। कहां काम आएंगी ये मैं नहीं, खुद समझ जाओगे, समय आएगा तो हर चीज जान जाओगे। आपसे मिलेंगे भाई लोगों अगली वीडियो के साथ। ये वीडियो पसंद आई हो, समझ में आया हो तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाएं, हमारी बुक परचेस कर लें, हमारे दो छोटा पैकेट बड़ा धमाका for Indian economic development and macro economics class 12, class 11 के लिए माइक्रो economics की बुक अवेलेबल है जो कि अमेजॉन के तीनों के तीनों बेस्ट सेलर्स हैं, ठीक है। सो अगर आपको परचेस करनी है, छोटी सी किताब पढ़ के आपको पूरी की पूरी ट्वेल्थ में झंडे गाड़ने हैं तो डिस्क्रिप्शन में चले जाएं, अमेजॉन का लिंक अवेलेबल है, फटाफट जाकर उसको परचेस कर ले। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो के साथ। Till then guys, keep on watching, good night, bye bye, नमस्कार।